हमार जारखन नियूज आपकी सोच आपकी खबर जारखन परदेश स्वास्त सहियासन के सहियाओं ने अपनी मांगो को लेकर शामदाइक स्वास्त तरकेंदर सिल्ली के मुख गेट के शामने अन्शित काली नहरताल में बैठ गई सहियाओं का कहना है कि 2005 से सहिया का काम करते आ रहे हैं अस्पताल के कामों में दिन रात कभी भी बुलाने पर आकर सेवा देने का काम किया है लेकिन हमारे उपर किसी की नजर नहीं है और आज के इस महंगाई में जीब का चलाना बहुत कठीन हो गया है 2,000 रुपए मिलते हैं उसे जीवन कैसे कटेगा इसलिए हमारी मांगे हैं कि 18,000 रुपए अनुदान दिया जाए और साथ ही हमारी सेवा को अस्थाई किया जाए और यह भी कहा कि जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होती हम लोग अनिश्चित कालीन हर्ताल पर बैठे रहेंगे लेकिन हम लोग गांग के सभी लोगों को नहीं हुआ पर हosP Dadal में इलाज करा रहे हैं और माती में तुदर सिसु में तुदर को कम किये हैं हम लोग सोचे कि आज नहीं कल हम लोग को मांन दे होगा, कुछ मिले गा लगिन इतना दिन से हम लोग Malaysia 2000 ही मिलता है जो यहां प्रोसान रासी के बहरों से हम लोगो चलना नहीं है, दोहजार में कुछ दम नहीं है, हम लोगो क्या होगा? घर रात होता है, कभी भी बुलाता है तो हम लोगो हस्पीटल पहुच जाते हैं, कभी भी, रात हो, दिन हो, बच्चा सब को सब छोड़ के हम लोग हस्प